नमस्कार, मैं आसिफ असरार और आप देख रहे हैं the fourth pillar dot news. अभी अभी पांच राज्यों में चुनाव हुए हैं। इन पांच राज्यों में से 3 राज्यों में भाजपा, एक राज्य में ZPM और एक राज्य में कांग्रेस की सरकार बनी है। आप कह रहे होंगे कि आखिर हम आपको बासी खबर क्यों दे रहे हैं। जो बात आज हम बताने जा रहे हैं वो बासी नहीं है, बल्कि दिलचस्प और मज़ेदार है। भले ही पांच राज्यों में से 3 राज्यों में भाजपा ने कांग्रेस को मात दे दी है, लेकिन कैसा हो जब हम कहें कि वोटों की गिनती में कांग्रेस ने भाजपा को कुल 11 लाख वोटों से हरा दिया है। यानी अगर हम पांच राज्यों में प्रत्येक पार्टी द्वारा प्राप्त वोटों को मिला दें तो भाजपा के कुल वोटों की संख्या चार करोड़ इक्यासी लाख हो जाती है, वहीं कांग्रेस की संख्या चार करोड़ बानवे लाख है। तो ऐसे में लोगों ने कांग्रेस को भाजपा से ज़्यादा वोट किया है। क्यों है ना ये दिलचस्प? बता दें कि मध्य प्रदेश में Bjp को कांग्रेस से 36 लाख अधिक वोट मिले, वहीं राजस्थान में करीब 9 लाख ज़्यादा वोट मिले और छत्तीसगढ़ में यह संख्या 6 लाख वोटों की थी। यानी इतने वोटों के अंतर से भाजपा ने इन 3 राज्यों में कांग्रेस को हरा दिया था। जब हर जगह भाजपा ही को ज़्यादा वोट मिले हैं, तब कांग्रेस कैसे वोटों की गिनती में आगे निकल गई। तेलंगाना में कांग्रेस ने भाजपा को एक भारी अंतर से मात दी है। वो अंतर 60 लाख का है। यानी तेलंगाना में जहां भाजपा को 32 लाख वोट मिले हैं, वहीं कांग्रेस को 92 लाख लोगों ने वोट किया है। वहीं मिजोरम में भी कांग्रेस ने भाजपा से 1 लाख से कुछ अधिक वोट प्राप्त किए हैं। हालिया विधानसभा चुनाव के नतीजे बेशक कांग्रेस के लिए निराशाजनक हैं, क्योंकि साल 2018 में राजस्थान, छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश तीनों जगह कांग्रेस जीती थी, लेकिन इस बार उसके झोली में तीनों जगह हार आई है। भले ही कांग्रेस को 2020 में सरकार गिर जाने की वजह से एमपी में सत्ता गंवानी पड़ी थी, लेकिन पार्टी को उम्मीद थी कि वह इस बार Bjp को मध्य प्रदेश में हराने में कामयाब होगी। वहीं राजस्थान में भले ही निवर्तमान सीएम अशोक गहलोत के नेतृत्व में कांग्रेस हार गई हो, लेकिन इसके बावजूद पार्टी अपना वोट शेयर बढ़ाने में कामयाब रही। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आप हमें कमेंट करके बताइए कि आपको कैसी लगी यह जानकारी। आप देख रहे थे the fourth pillar dot news. धन्यवाद।
अगर आप चाहते हैं कि हमारे वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको बिना देरी के मिलता रहे तो आप इस चैनल को फॉलो और सब्सक्राइब जरूर कर लें। बाकी आप हमारे काम को लेकर कोई सुझाव हमें देना चाहते हो तो कमेंट बॉक्स में आप सादर आमंत्रित हैं। इसके अलावा हमारे वीडियोस आपको अलग-अलग ठिकानों जैसे फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर पर भी देखने को मिलेंगे, जिसके लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिए गए हैं। शुक्रिया।